वाग्देवी का वरदान थीं लता जी। उन्नीस से पहले की बात है। उस समय फिल्मिस्तान स्टूडियो के तत्कालीन मालिक और प्रख्यात फ़िल्म निर्माता शशधर मुखर्जी की एक फ़िल्म का संगीत उस दौर के प्रसिद्ध संगीतकार गुलाम हैदर तैयार कर रहे थे। फ़िल्म के गानों के लिए एक सोलह सत्रह वर्षीय गायिका को चुनकर उस गायिका को वो शशधर मुखर्जी के पास फिल्मिस्तान स्टूडियो लेकर गए थे। मुखर्जी साहब ने गायिका की आवाज़ को बहुत महीन और फिल्मी गीतों के लिए अनफिट बताकर उस गायिका से गीत गवाने की अनुमति गुलाम हैदर को नहीं दी थी। इस पर गुलाम हैदर ने मुखर्जी साहब से कहा था कि मालिक आप हो और आपकी इच्छा नहीं है, इसलिए मैं गीत किसी और गायिका से गवा लूँगा। लेकिन मेरी एक बात नोट कर लीजिए कि जिस लड़की को आज आप रिजेक्ट कर रहे हो, एक दिन इसी लड़की के लिए यही फिल्मी दुनिया घुटनों के बल चलकर इसके दरवाजे जाएगी, लाल कालीन बिछाकर इसका स्वागत करेगी। इतना कहकर शशधर मुखर्जी के कमरे से बाहर निकले गुलाम हैदर बाहर खड़ी उस गायिका को साथ लेकर लोकल ट्रेन पकड़ने के लिए गोरेगांव स्टेशन की तरफ़ पैदल ही चल दिए थे और रास्ते में उस गायिका का मनोबल बढ़ाते हुए, उसको समझाते हुए उन्होंने कहा था कि निराश मत हो, तुमको सुनने के बाद लोग नूरजहां और शमशाद बेगम को भूल जाएँगे। इसके बाद गुलाम हैदर ने उस दौर के कुछ और संगीतकारों से उस गायिका का परिचय कराया था। उन्नीस में हुए विभाजन के दौरान गुलाम हैदर पाकिस्तान चले गए थे क्योंकि उनका पैतृक घर लाहौर में ही था। वहाँ जाने के दो वर्ष बाद एक दिन उन्होंने पाकिस्तान से उस गायिका को फोन किया था और याद दिलाते हुए बोले थे कि याद है, मैंने क्या कहा था कि लोग नूर जहाँ और शमशाद बेगम को भूल जाएँगे। दरअसल गुलाम हैदर ने वह फोन किया ही इसलिए था क्योंकि उन्नीस सौ उनचास में रिलीज हुई एक फ़िल्म में उस गायिका की आवाज़ से सजे गानों ने देश में ऐसी धूम मचाई थी जिसकी धमक आज तिहत्तर वर्ष बाद भी सुनाई देती है। उस फ़िल्म का नाम था बरसात और वह गायिका थीं स्वर कोकिला भारत रत्न लता मंगेशकर जी। गुलाम हैदर जी ने उस दिन शशधर मुखर्जी से गलत नहीं कहा था। पिछले सत्तर पिछहत्तर वर्षों के दौरान स्वर सम्राज्ञी के रूप में लता जी ने देश के दिल पर एक चित्र राज किया। पूरी दुनिया ने देखा कि उनके स्वागत के लिए लाल कालीन बिछाकर फिल्मी दुनिया घुटनों के बल चलकर ही उनके दरवाजे पर कतारबद्ध होती रही। वहीं स्वर सम्राज्ञी लता मंगेशकर जी दो वर्ष पूर्व हमसे विदा हो गईं। पिछले सात दशकों से अपने आचार व्यवहार, विचार और संस्कार से भारतीय सभ्यता संस्कृति की वैश्विक राजदूत की महत्वपूर्ण भूमिका का निर्वाह करती रहीं। लता जी भारतीय संगीत प्रेमियों को मां सरस्वती द्वारा प्रदान किया गया अप्रतिम उपहार थीं। लता जी की गायकी, उनके गीतों के विपुल संसार पर कुछ भी लिखना सूर्य को दीप दिखाने के समान ही होगा।
उन पर वाग्देवी की कितनी महान कृपा थी, इसका अनुमान इस एक तथ्य से लगाया जा सकता है कि सत्तासी वर्ष की आयु में राम रक्षा स्त्रोत तथा वर्ष 2018 और 2019 में नवासी और 90 वर्ष की आयु में लता जी के द्वारा रिकॉर्ड कराए गए मंत्रों तथा देशभक्ति गीत को सुनकर आप भक्ति रस से सराबोर तो होते ही हैं, साथ ही साथ यह सोचकर विस्मित हो जाते हैं कि 90 वर्ष की वृद्धावस्था में क्या किसी का स्वर इतना सधा हुआ, इतना मधुर हो सकता है। विशेष ईश्वर कृपा के बिना ऐसा होना असंभव है। भारत और भारतीयता की अमूल्य धरोहर रही स्वर कोकिला भारत रत्न लता_मंगेशकर जी को उनकी जयंती पर विनम्र श्रद्धांजलि।
वीडियो आपको पसंद आई हो तो कृपया वीडियो को लाइक और शेयर करें तथा चैनल को बेल आइकॉन दबाकर सब्सक्राइब करें।